हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल एम क्लासेज में। तो बच्चों, जितने भी झारखंड बोर्ड के बच्चे हैं, आप सभी को बता दूं, आपका जो क्वेश्चन बैंक है वो तो आप सभी को पता ही होगा, जारी कर दिया है बोर्ड ने। तो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं आपका फिजिक्स और केमिस्ट्री का। बच्चों, हम आपको हर चैप्टर वाइज आपके जो एमसीक्यू क्वेश्चन है उन सभी का सोल्यूशन बताएंगे और साथ के साथ जो आपके अति लघुत्मक जो क्वेश्चन है उनके सॉल्यूशन बताने वाले हैं। साथ में बच्चों, आप सभी को पता होगा जो ये आपका क्वेश्चन बैंक आया है, इसका जो सॉल्यूशन है बच्चों वो साथ दिया हुआ है। लेकिन बच्चों, मेरा ये मानना है कि सॉल्यूशन देखने से ज़्यादा अच्छा है कि सॉल्यूशन को आप समझकर चीज़ों को तैयार करो, वो ज़्यादा हेल्पफुल होती है एग्जाम के लिए। तो हम आपको रीजन के साथ आपको उत्तर बताएंगे, तो वीडियो में बने रहिए। ये आज आपका चैप्टर नंबर एक का मॉडल सेट है। जितने भी आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है और अति लघुत्मक क्वेश्चन है, उन सभी क्वेश्चनों को हम इसी वीडियो के अंदर नस्ते नाबूद कर देंगे। और साथ ही साथ बच्चों, यदि आपने ये अभी तक डाउनलोड नहीं किया है, साथ ही साथ जो हमारे चैनल पर जितनी वीडियो अपलोड होती है फिजिक्स की, उन सब की जो पीडीएफ है बच्चों वो आपको फ्री में दी जा रही है, उससे उसका कोई भी आपसे पैसा नहीं लिया जाएगा। इसीलिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम और WhatsApp group का लिंक है, उनको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए और साथ साथ चैनल को भाई सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। हाँ जी बच्चों, तो क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स का हम करने वाले हैं आज से स्टार्ट। देखिए बच्चों, कुछ आपने भी देखा होगा, डाउनलोड किया होगा, किसी के बच्चे के पास होगा तो ये जिन्होंने भी इनको रचित किया है, बहुत अच्छा सेट तैयार किया है बच्चों आप सभी के लिए इस साल के लिए, जिससे कि आप अच्छी तरह से तैयारी कर सकते हो। तो बच्चों, हम आज का जो पहला चैप्टर है आपका, उसको लेकर चलेंगे और आपको सॉल्यूशन करवाएंगे। देखिए बच्चों, आपको टोटल जो चैप्टर है वो कितने चैप्टर है, चौदह आपके चैप्टर है और जो रिड्यूस सिलेबस है उसके आधार पर ये बच्चों आया हुआ है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज का हम पहला चैप्टर। पहले चैप्टर का नाम बच्चों विद्युत आवेश तथा क्षेत्र, जिसमें पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा गुण विद्युत आवेश में नहीं पाया जाता? कुल आवेश संरक्षण, आवेश का परिमाणकरण, दो प्रकार के आवेश, बल की वृत्तीय रेखा। तो बच्चों देखो, कुल आवेश के संरक्षण नियम में हम पढ़ते हैं, आवेश का परिमाण भी निकालते हैं। दो आवेश होता है, एक नेगेटिव चार्ज होता है, एक आपका पॉजिटिव चार्ज होता है। बट बच्चों, हम जो बलों की जो वृत्तीय रेखा है वो नहीं पढ़ते हैं, इसीलिए आपका जो डी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। हालांकि बच्चों आंसर दे रखा है, बट आपको आंसर नहीं देखना, आपको रीजन समझना है कि ऐसा क्यों हो रहा है। सेकंड क्वेश्चन है बच्चों आपका, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत आवेश संभव नहीं है? देखो बच्चों, आप ये कैसे पता करोगे कि कौन सा आवेश संभव है और कौन सा आवेश संभव नहीं है? तो बच्चों, आप सभी ने आवेश के क्वांटीकरण का नियम पढ़ा होगा, Q बराबर क्या होता है, एन ई होता है। और जो बच्चों हमेशा जो N है मतलब उसका मतलब है इलेक्ट्रॉन की संख्या, और जो इलेक्ट्रॉन की संख्या आती है मेरे प्यारे बच्चों, वो हमेशा एक पूर्ण संख्या में ही आती है। यदि अपूर्ण संख्या में आ रही है तो वो आवेश पॉसिबल ही नहीं है। तो कौन सा आवेश संभव है? यदि बच्चों आप देखो क्यों, यदि आप पहला ऑप्शन रख के कैलकुलेट करते हो, क्यू का मान आप पाँच पॉइंट एट गुणा दस की घात माइनस अट्ठारह रखोगे, बराबर में एन का वैल्यू आपको निकालना है और इलेक्ट्रॉन का आवेश एक पॉइंट छः दस घात माइनस उन्नीस कुलाम आप रखोगे। तो यहाँ से आप एन का मान निकालोगे ना बच्चों तो आपको एक पूर्ण संख्या नहीं मिलेगी। आप कैलकुलेट कर लेना, मैं तरीका बता रहा हूँ आपको, क्योंकि सारी चीज़ें बच्चों एक ही वीडियो में करवानी पॉसिबल नहीं है। जब मैं आपको न्यूमेरिकल सीरीज करवाऊंगा बोर्ड पर, तब आपको इस क्वेश्चन को मैं करवा दूंगा, ठीक है। ऐसे बच्चों आप ए ऑप्शन को, सी ऑप्शन को और डी ऑप्शन को चेक करोगे ना, तो जो एन का मान है पूर्ण संख्या नहीं आएगी, अपूर्ण संख्या आएगी। इसीलिए ये तीन आवेश तो आपके संभव है नहीं। और जो आपका बी ऑप्शन है तीन पॉइंट दो दस की घात माइनस अट्ठारह वाला, ये आपका एक पूर्ण संख्या देगा, इसीलिए आपका ना बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है आपके सभी के सामने। थोड़ा सा बच्चों इसको जूम कर लेते हैं ना, जिससे कि आप सभी को अच्छा दिखाई देगा। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी पिंड पर आवेश एक नैनोकुलाम है तो वस्तु पर कितना अतिरिक्त इलेक्ट्रॉन मौजूद होंगे? तो इलेक्ट्रॉन पूछ रहा है बच्चों, तो इलेक्ट्रॉन निकालना है, मतलब इलेक्ट्रॉन की संख्या निकालनी है। तो नैनो का मतलब होता है दस की घात माइनस नौ, एन गुणा में इलेक्ट्रॉन का आवेश एक पॉइंट छः दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम, ठीक है। आप यदि इसको एन का वैल्यू निकालते हो, इसका भाग लगाकर बच्चों, तो आपका जो राइट आंसर है ना वो छः point two five ten to power सत्ताईस आंसर आपका आ जाएगा। कैलकुलेट कर लेना बच्चों, मैं बस सिर्फ सूत्र में जमा कर आप सभी को बता रहा हूँ। अगला क्वेश्चन देखिए, दूरी आर पर रखे समान परिमाण के दो आवेश एक दूसरे पर एफ बल लगाते हैं। यदि आवेशों को आधा कर दिया जाए तो उनके बीच की दूरी को दुगना कर दिया जाए तो प्रत्येक आवेश पर लगने वाला नया बल क्या हो जाएगा? बहुत शानदार क्वेश्चन बच्चों, समझना ध्यान से। मान लीजिए एक यहाँ पर आवेश है आपका क्यू वन और आर दूरी पर एक आवेश रखा हुआ है क्यू टू, और शुरुआत में बच्चों से बल लग रहा है एफ बराबर में के क्यू वन और क्यू टू बटे में आपका आर स्क्वायर. अब आपसे कह रहा है कि आवेशों को करना है बच्चों आधा, तो ये भी आवेश आधा हो जाएगा, ये भी आवेश आधा हो जाएगा, ठीक है। और दूरी करना है दुगना, मतलब टू आर का स्क्वायर हो जाएगा। तो बच्चों दो और दो यहाँ से चार आया और दो का स्क्वायर चार हुआ, चार और चार सोलह, तो जो नया बल आएगा वो एफ बाई सोलह हो जाएगा। इसीलिए आपको बच्चों डी ऑप्शन ना बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बच्चों कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लग रही है, क्योंकि ना आंसर तो आपको पता है बट आपको ये नहीं पता कि आया कहाँ से, ठीक है, ये भी आपको पता होना जरूरी है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से विद्युत क्षेत्र की एसआई इकाई कौन सी है? कुलाम, न्यूटन, वोल्ट, न्यूटन बटे कुलाम। तो बच्चों देखो, जब भी आप किसी भी चीज़ का ना एसआई इकाई निकालते हो तो आपको उसका फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो विद्युत क्षेत्र का फॉर्मूला होता है ई बराबर में एफ अपॉन में क्यू। तो बल का मात्रक हो जाएगा न्यूटन, आवेश का मात्रक हो जाएगा कुलाम, इसीलिए आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, जब एक विद्युत द्विध्रुव को एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा जाता है तो यह अनुभव करता है बल, बल आघूर्ण, एक शुद्ध और बल आघूर्ण, न तो शुद्ध और नहीं बलाघूर्ण। तो बच्चों क्या यह अनुभव करता है? बच्चों एक बात ध्यान रखना आप सभी, जब भी हम किसी विद्युत द्विध्रुव को एक समान विद्युत क्षेत्र में रखते हैं तो वो बल का जो वैल्यू होता है वो जीरो होता है और उस पर क्या कार्य करता है? बलाघूर्ण कार्य करता है। और आप सभी ने फॉर्मूला पढ़ा होगा, टोर बराबर में पी साइन थीटा होता है, इसीलिए जो आपका ऑप्शन है बी वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बल प्रति न्यूटन चार्ज को किस रूप में जाना जाता है? विद्युत प्रवाह, विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षमता और विद्युत धारा। बच्चों बल प्रति आवेश, आवेश की बात कर रहा है ये तो बच्चों विद्युत क्षेत्र का फॉर्मूला बन गया, अभी तो बताया मेरे प्यारे बच्चों मैंने, इसीलिए आपका बी आंसर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। हाँ जी, दो आवेश गोले एक दूसरे पर डी दूरी पर एक दूसरे पर एफ बल लगाते हैं। यदि आवेशों को दुगना कर दिया जाए और उनके बीच की दूरी को दुगना कर दिया जाए तो बल होगा। बच्चों देखो आवेशों को दुगना कर दिया आपने, ठीक है, क्यू वन और टू क्यू टू यहाँ क्या है, और दूरी को भी आपने दुगना कर दिया यानी फोर आर स्क्वायर. तो बच्चों दो से दो से चार हुआ तो चार से चार कट गया, तो इसका मतलब क्या है, बल तो आपका बदला ही नहीं, इसका मतलब पहले भी एफ था अब भी आपका एफ हो जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। यदि बच्चों वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो दबाकर आप लाइक ठोकिए और दबाकर आप वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए, क्योंकि हम आपको स्पेशल तैयारी करवा रहे हैं झारखंड बोर्ड की। आगे देखिए, एक धनावेशित कांच की छड़ किसी वस्तु को आकर्षित करती है, वस्तु होनी चाहिए। बच्चों एक कांच की छड़ है वो किसी वस्तु क्या कर रही है, आकर्षित, तो वो होनी चाहिए। बच्चों यदि प्लस की हुई तो ये डेफिनेटली माइनस की रही होगी, यदि ये माइनस की रही है तो ये प्लस की रही होगी, क्योंकि हमने सीखा है जब विजातीय आवेश होते हैं तो उनके बीच में आकर्षण बल लगता है। तो यदि कांच छड़ प्लस की है तो नेगेटिव रही, यदि कांच की छड़ नेगेटिव है तो पॉजिटिव रही। इसका मतलब बच्चों हम ये नहीं कह सकते कांच की छड़ नेगेटिव है या पॉजिटिव है, दोनों ही पॉसिबिलिटी यहाँ पर पॉसिबल है, या तो ऋणात्मक चार्ज या आवेश। ये आपका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गॉस के नियम के लिए उपयोग की जाने वाली सतह क्या कहलाती है? बच्चों गॉस का नियम है तो वो आपकी गॉसियन सतह कहलाएगी। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बच्चों मैं आप सभी को बता दूं, हमने आप सभी को एक से लेकर चौदह चैप्टरों के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करवा दिए हैं। पहले लिस्ट बनी हुई है चैनल पर, आप जाकर देख सकते हो। और उन जितनी भी आपके क्वेश्चन है हर चैप्टर वाइज, उनकी जो पीडीएफ है बच्चों फ्री में दी जा रही है। यदि किसी बच्चे ने अभी तक WhatsApp group या Telegram group join नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। यदि आप नहीं जानते ज्वाइन करना तो आप nine zero two four seven nine six four और वन जीरो पर हमें मैसेज कर दीजिए व्हाट्सअप, हम आपको ग्रुप के अंदर जोड़ देंगे। बच्चों फ्री है, कोई आपसे चार्ज नहीं लिया जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, यदि कुचालक के गोले को आवेश दिया जाए तो इसे वितरित किया जाता है। तो एक गोला है मान लीजिए बच्चों, तो उस पर जो आवेश है वो कैसे वितरित किया जाएगा? पृष्ठ पर, पृष्ठ के अंदर, केवल सतह के अंदर, कोई नहीं। तो बच्चों मैं आप सभी को बता दूं, कुचालक गोले पर जो आवेश का वितरण होगा बच्चों वो कहाँ पर होगा? आयतन के अनुदिश होता है। बच्चों ये बात ध्यान रखना, कान खोल के सुन लो, कुचालक जो गोला होता है या अचालक गोला कह दो, उसमें जो आवेश का वितरण होता है वो आयतन के अनुदिश होता है। बट तो बच्चे, बट बच्चों यहाँ पर ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, इसीलिए आप लगाओगे कोई नहीं। रीजन पता होना चाहिए यार कि ऐसा क्यों हो रहा है, है ना। आगे देखिए, यदि घन के कोने ए पर चार्ज क्यों रखा जाता है तो घन के फलक से कुल विद्युत प्रवाह कितना होगा? बच्चों आपने कहाँ रखा है? कोने पर रखा है। तो संपूर्ण घन के कारण तो फ्लक्स होगा क्यू बराबर एप्सिलॉन नॉट. अब आप कहाँ पर रख रहे हो? कोने पर रख रहे हो बच्चों। यदि आप कोने पर रख रहे हो तो आपको गाँव से पृष्ठ की कल्पना करनी होगी जो इस आवेश को क्या करेगा, बिल्कुल पैक करेगा, ठीक है। तो बच्चों आप ना आठ, आठ फलकों से इसको गुजरना पड़ेगा, इसलिए आप एक बटे आठ का यहाँ पर डिवाइड कर देते हो, इसलिए आपका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बच्चों मैं इसको ना प्रैक्टिकल से आप सभी को करवाऊंगा, डोंट वरी, ठीक है। नेक्स्ट जो वीडियो आएगी ना वो इसी के ऊपर आएगी, मैं प्रैक्टिकल करवाऊंगा आप सभी को इस चीज़ का, ठीक है, क्योंकि बच्चे काफ़ी कंफ्यूज होते हैं इस चीज़ में। अगला क्वेश्चन था हमारा तेरहवां, तेरहवां क्वेश्चन है बच्चों, electric field lines provide information about field. बच्चों ये क्वेश्चन थोड़ा सा ना मिस हुआ पड़ा है क्योंकि इसमें ना थोड़ा सा ये कटा हुआ है, ठीक है, बट मैं इंग्लिश में पढ़ने की कोशिश करता हूँ, इसको आप समझना ध्यान से ना। हिंदी वाला जो था वो पार्ट हटा हुआ है। तो ये कह रहा है कि इलेक्ट्रिक जो फील्ड होता है, जो विद्युत जो क्षेत्र होता है, विद्युत क्षेत्र जो लाइंस होती है वो प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन। तो बच्चों ये आपसे ये कह रहा है जो विद्युत क्षेत्र रेखाएं होती है वो हमें क्या बताती है, क्या इन्फॉर्मेशन देती है। फील्ड स्ट्रेंथ मतलब लंबाई बताती है, परिमाण बताती है विद्युत क्षेत्र, सही बात है। डायरेक्शन बताती है, बिल्कुल बताती है। नेचर ऑफ चार्ज, चार्ज की प्रकृति बताती है, बिल्कुल। D option all of these, D option आपका बच्चों बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आप, क्वेश्चन नंबर है आपका चौदहवां, निम्नलिखित में से कौन सा चित्र एकल ऋणात्मक आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र रेखाओं का प्रतिनिधित्व करता है? देखो बच्चों दो प्रकार के आवेश होते हैं, एक होता है आपका प्लस क्यू चार्ज, एक होता है आपका माइनस क्यू चार्ज। बच्चों यहाँ आपसे माइनस क्यू आवेश कारण पूछा है, बट मैं आपको प्लस क्यू आवेश का बताकर चल रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन एग्जाम में कैसे भी घुमा सकता है। देखो प्लस क्यू आवेश के कारण जो विद्युत क्षेत्र रेखाएं होती है वो प्लस से निकलकर अनंत की ओर जाती है, ये बात आप सभी ध्यान रखना। प्लस से निकलती है और कहाँ की ओर जाती है, अनंत की ओर जाती है। और नेगेटिव में क्या होता है, अनंत से आती है और नेगेटिव में क्या है, प्रवेश करती है। ये बात आप ध्यान रखिए। तो आपसे नेगेटिव वाला पूछा है, तीर बच्चों अंदर की तरफ होने चाहिए। देखिए ए ऑप्शन आपका गलत है, सी ऑप्शन बिल्कुल गलत है, डी ऑप्शन आपका बिल्कुल गलत है।
क्योंकि देखो इससे नेगेटिव से निकल रही है, इसमें भी नेगेटिव से निकल रही है, बट इसमें बच्चों नेगेटिव में प्रवेश कर रही है, इसका मतलब आपका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आप सभी के सामने, विद्युत आवेश के संरक्षण का तात्पर्य है कि विद्युत आवेश नहीं बनाया जा सकता, विद्युत आवेश नष्ट नहीं किया जा सकता, सही बात है। ब्रह्मांड में आवेशित कणों की संख्या नियत रहती है, ये भी बात सही है। बराबर और विपरीत विद्युत आवेश एक साथ निर्माण अनुमत है, बच्चों ये ऑप्शन आपका सही नहीं है। बराबर और विपरीत, बराबर और विपरीत विद्युत आवेश का एक साथ निर्माण अनुमत है, ये कोई जरूरी नहीं बच्चों एक साथ ही आपके रहे। अगला क्वेश्चन है, अब तक पाए गए आवेश की न्यूनतम राशि क्या है? बच्चों मैं ये कहता हूँ बड़ा शानदार क्वेश्चन है, जय हो झारखंड बोर्ड, बहुत शानदार क्वेश्चन पूछा है भगवान ने, बहुत शानदार क्वेश्चन है कि अब तक पाए गए आवेश की न्यूनतम राशि, सबसे छोटा जो आवेश होता है मेरे प्यारे बच्चों वो इलेक्ट्रॉन का आवेश होता है, जिसको ना आप एक क्वांटा भी कहते हो, एग्जाम में घुमा सकता है, एक क्वांटा का मान बताओ तो आपको इलेक्ट्रॉन का आवेश बताना है प्यारो, एक पॉइंट छः दस घात माइनस उन्नीस कूलाम, इसलिए आपका जो ना सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आवेश के क्वांटीमीकरण का अर्थ क्या है? आवेश मौजूद नहीं, गलत बात। कणों पर आवेश होता है, गलत बात। आवेश की न्यूनतम अनुमेय परिमाण है, चलो ठीक है अभी तक तो। आवेश नहीं बनाया जा सकता, तो बच्चों जो तीन ऑप्शन है ए और बी और डी, ये आपके गलत है, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन क्या है आपका, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड। चलो बच्चों देखते हैं क्या कह रहा है आगे, लो चलो। अगला क्वेश्चन है आपका अट्ठारह, स्थिर विद्युत क्षेत्र है संरक्षी। बच्चों ये तो संरक्षी है, ये सबको पता होना चाहिए, जो विद्युत क्षेत्र होता है या जो कूलाम का बल होता है वो संरक्षी बल होता है। अगला क्वेश्चन है आप सभी के सामने, एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन को एक ही विद्युत क्षेत्र में रखा जाता है, उनके त्वरणों का अनुपात क्या होगा? त्वरणों का अनुपात पूछा है बच्चों आपसे। देखो त्वरण क्या होता है, एफ बराबर होता है सूत्र एम ए, ए पूछ रहा है तो बच्चों सूत्र बन जाएगा एफ अपॉन में एम। इलेक्ट्रॉन जो प्रोटॉन होता है बच्चों उसका जो द्रव्यमान है वो लगभग क्या होता है, समान होता है। अब आपको त्वरण का अनुपात निकालना है तो बल का फॉर्मूला होता है क्यू ई, ठीक है, क्यू ई। तो ये इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन द्रव्यमान की बात कर रहा है मेरे प्यारे बच्चों, पहले इलेक्ट्रॉन है फिर क्या है प्रोटॉन है, उनका अनुपात पूछ रहा है, तो इलेक्ट्रॉन का अनुपात ऊपर आ जाएगा। और भाई जब आप इसको डिवाइड करते हो बच्चों, जो एमपी है आपका, जो प्रोटॉन का जो आपका द्रव्यमान है वो कहाँ चला जाएगा, ऊपर की ओर चला जाएगा, इसलिए आपका जो सी ऑप्शन है ना वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है प्यारे बच्चों, अगला क्वेश्चन देखिए, निश्चित दूरी पर रखे दो इलेक्ट्रॉनों के बीच स्थिर वैद्युत बल तथा गुरुत्वीय बल का अनुपात क्या होगा? तो बच्चों आपको ना बल बताना है। देखो जो विद्युत बल है उसको तो आप निकालोगे एफ बराबर कूलाम के नियम से के क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर से, ठीक है।
और जो आपका गुरुत्वीय बल है उसको निकालोगे आप G M one M two बटे में आर स्क्वायर। यहाँ आपको इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान रखना पड़ेगा, यहाँ पर आपको इलेक्ट्रॉन का आवेश रखना पड़ेगा। जब बच्चों आप अनुपात में कैलकुलेट करते हो ना तो आपका चार गुणा दस की पावर बावन आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये तो थे बच्चों आपके बीस ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन चैप्टर एक के। अब देखते हैं इसके जो शॉर्ट क्वेश्चन है बच्चों, है ना, विषय निष्ठ जो प्रश्न है आपके, उनको देख लेते हैं एक बार। एक समान विद्युत क्षेत्र में विद्युत द्विध्रुव का कौन सा स्थिति स्थिर संतुलन के अनुरूप है? तो भैया ये आपसे पूछ रहा है कि संतुलन की अवस्था में कब आएगा आपका विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। तो सीधी सी बच्चों बात है कि टॉर बराबर सूत्र होता है पीई साइन थीटा। तो ये एक दूसरे क्या हो जाए, समांतर हो जाए। समांतर का मतलब कोण कितना हो जाए बच्चों बच्चों जीरो डिग्री हो जाए। अगला क्वेश्चन है आप सभी के सामने सेकंड, ध्यान से देखिए बच्चों, अब प्यारे प्यारे क्वेश्चन है ना। अगला, यदि किसी आवेश को घेरने वाले गाउसीय सतह आदि कर दी जाए, गाउसीय सतह क्या कर दी जाए, आदि कर दी जाए, तो गाउसीय सतह से होकर गुजरने वाले विद्युत फ्लक्स कैसे बदल जाएगा? बच्चों पहली बात, जो गाउसीय सतह होती है ना, वो ना आकार आकृति पर तो डिपेंड करती ही नहीं है। पहली बात तो जो पहले फ्लक्स गुजर रहा था फाइबर of Q upon epsilon naught, वही आपका अब गुजरने वाला है। थोड़ी सी थ्योरी लिखी हुई बच्चों, आप इसको पढ़ सकते हो। मैं आपको बच्चों रीजन बताकर चल रहा हूँ। अगला क्वेश्चन है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की परिभाषा दीजिए, इसकी ऐसा इकाई भी बताइए। तो बच्चों जो विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है, इसकी आपको डेफिनेशन देनी है। तो बच्चों देखो डेफिनेशन इसने कुछ अलग टाइप से दे रखी है और आप कुछ अलग टाइप से दे सकते हो, ठीक है। देखो विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण होता क्या है, P बराबर होता है टू ए डॉट क्यू। दोनों आवेशों में किसी एक आवेश का परिमाण उनके बीच की दूरी का जो गुणनफल है वो आपका विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहलाता है। और ऐसा ही मात्रक होता है इसका कुलाम गुणा में मीटर। ये आप कर सकते हो बच्चों, इसने थोड़ा सा एक्स्ट्रा आपको बता रखा है, ठीक है। ऐसा ही कहीं देखो कुलाम गुणा क्या होती है, मीटर होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, किस स्थिति में एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा गया है एक विद्युत द्विध्रुव ए स्थिर बी ए संतुलित। देखो स्थिर संतुलन के लिए एक द्विध्रुव को विद्युत क्षेत्र के समांतर रखा जाएगा, सही बात है। और अस्थिर के लिए क्या रखा जाएगा, प्रति समांतर मतलब विपरीत 180 डिग्री पर रखा जाएगा बच्चों। थ्योरेटिकल क्वेश्चन है बच्चों, थोड़ा सा आप भी सोच सकते हो। अगला क्वेश्चन क्या है आपका, तो बच्चों ये कुछ डेफिनेशन वगैरह दी हुई है, इनको तो आप सोल्व आउट कर ही लोगे, बट बच्चों जो ये आपको ये क्वेश्चन है ना, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको मैं ना प्रैक्टिकल के साथ आप सभी को करवाऊंगा। मैं कुछ आठ दस ईंटें लूँगा, उसके साथ ऐसा आप इस प्रैक्टिकल को आपको समझाऊंगा। डोंट वरी, आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, ठीक है बच्चों। ये आप देख सकते हो, इसका जो सॉल्यूशन पीडीएफ है बच्चों वो आपको टेलीग्राम और WhatsApp group पे मिल ही जाएगा, आप ज्वाइन कर लीजिएगा। तो बच्चों बताना ये वीडियो आपको कैसी लगी। हमने आज चैप्टर नंबर वन के सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों को किया, साथ ही साथ कुछ शॉर्ट क्वेश्चनों को भी हमने सोल्व करके देखा। तो बच्चों ये वीडियो कैसे लगी, साथ साथ चैनल को सभी बच्चे सब्सक्राइब भी जरूर कर लेंगे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी के पास समय समय पर पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।